नमस्कार, मैं नाज़मिन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. भारतीय जनता पार्टी ने एक बार फिर साबित कर दिया कि उनके आगे वो किसी को भी महत्व नहीं दे सकते हैं, अपने आगे किसी अन्य पार्टियों को बड़ा नहीं समझते हैं। भारतीय जनता पार्टी ने इस बार के उत्तर प्रदेश के उपचुनाव में अपने ही गठबंधन के दलों के साथ खिलवाड़ कर दिया। मुद्दा था लालच, लालच सीटों का। सीटों को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसी रणनीति बनाई जिसके साथ उनके सहयोगी दलों की नाराजगी बढ़ सकती है। नाराजगी सहयोगी दलों के मुख्य नेताओं की नहीं बल्कि पार्टियों के जरिए भी दिखाई दे सकती है। गठबंधन टूटने की कगार पर भी पहुंच सकता है। उपचुनाव से पहले एक फैसला भारतीय जनता पार्टी को मुश्किलों में डाल सकता है। फैसला था उत्तर प्रदेश की 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव का और उपचुनाव के तहत भारतीय जनता पार्टी का 7 सीटों पर उम्मीदवारों का उतारना। कुंदरकी, गाजियाबाद, खैर, मझवा, करहल, फूलपुर, कटहरी विधानसभा सीट पर भारतीय जनता पार्टी ने अपनी ही पार्टी के सिंबल से अपनी ही पार्टी के चेहरों को चुनावी मैदान में उतार दिया। वहीं देखा जाए तो निषाद पार्टी को एक सीट भी नहीं दी, बल्कि 2 सीटों की मांग करते हुए संजय निषाद नजर आए थे। खिलवाड़ बड़ा संजय निषाद के साथ किया गया है। दूसरा खिलवाड़ जयंत चौधरी के साथ हुआ है। जिस दबदबे के साथ जयंत चौधरी akhileshyadav का हाथ छुड़ाकर सीएम योगी आदित्यनाथ से हाथ मिलाने चले थे, वही योगी सरकार ने जयंत चौधरी के साथ खिलवाड़ किया। 3 सीटों की मांग के साथ एक ही सीट पर सिमटा दिया, वो भी मजबूरी। और मीरापुर विधानसभा सीट पर क्योंकि आरएलडी के ही प्रत्याशी यहां से चुनाव पिछली बार के विधानसभा चुनाव में जीते थे। चंदन चौहान की बात करें तो, अ, माफ कीजिएगा, यहाँ पर जो चंदन है वो इस बार लोकसभा का चुनाव लड़ते हुए नजर आए। इससे पहले वो मीरापुर विधानसभा सीट से, हाँ, विधायक रह चुके हैं। अब उनकी ही सीट पर भारतीय जनता पार्टी खेल करती हुई नजर आई, लेकिन उनकी पार्टी से प्रत्याशी नहीं बल्कि भारतीय जनता पार्टी की एक विधायिका हैं जो जयंत चौधरी की पार्टी के सिंबल से मीरापुर विधानसभा सीट पर चुनाव लड़ेंगी, मिथिलेश पाल। मिथिलेश पाल भारतीय जनता पार्टी का चेहरा है, लेकिन आरएलडी के सिंबल से चुनाव लड़ेंगी। चुनावी मैदान में उन्हें उतार तो दिया गया है, लेकिन जयंत चौधरी की पार्टी ने बगावत कर दी है। जयंत चौधरी की पार्टी के कई विधायक और जयंत चौधरी की पार्टी के कई नेता ये दावा कर रहे हैं कि जयंत चौधरी के साथ खिलवाड़ हुआ है, पार्टी का अपमान हुआ है, क्योंकि पार्टी से ही कोई चुनावी चेहरा यहाँ पर उतरना चाहिए था, आरएलडी के खाते से ही कोई चेहरा सामने आना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। मिथिलेश पाल की बात करें 2012 से पहले वो मोरना से विधानसभा का चुनाव जीत चुकी है। मोरना, अ, मीरापुर विधानसभा में ही आता है और देखा जाए तो अब यहाँ पर कई प्रत्याशियों का ऐलान भी किया गया है। जैसे कि अगर हम एसपी की बात करें तो सुम्बुल राणा को चुनावी मैदान में उतारा गया है। बीएसपी की बात करें तो शाह नजर को चुनावी मैदान में उतारा गया है। आजाद समाज पार्टी की बात करें तो यहाँ पर जाहिद हुसैन को और इसके साथ साथ एआईएमआईएम ने भी चुनावी मैदान में प्रत्याशी को उतारा है अशरद राणा। ये एक मुस्लिम बहुल्य सीट है और इसी के आधार पर यहाँ पर ये चेहरे मुस्लिम कम्युनिटी से उतारे गए हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जयंत चौधरी के साथ बड़ा खिलवाड़ हुआ है और पार्टी खुद कह रही है कि BJP के फैसले के समर्थन में हम नहीं आते हैं। अब देखना होगा कि क्या बड़ी बगावत होती हुई नजर आ सकती है, क्या akhileshyadav को फायदा हो सकता है। क्या लगता है आपको इस पूरे मुद्दे को लेकर? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।